नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. और गाइज आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं World's Lightest Laptop जिसका वेट है 880 ग्राम्स और ये आता है Asus की तरफ से और ये रहा उसका रिटेल पैकेजिंग। गाइज ये पर्टिकुलर लैपटॉप है Asus का B9 ExpertBook जिसमें आपको टॉप नॉच कॉन्फ़िगरेशन देखने मिलता है, जो है Intel का Core i7 11th generation processor जो यहाँ पे ईवो प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है। उसी के साथ वूपिंग 32 GB का रैम प्लस 2TB की M.2 SSD। सो भाई लाइट वेट के साथ टॉप नॉच कॉन्फ़िगरेशन भी यहाँ पे प्रोवाइड किया है। सो भाई मैं तो पर्सनली बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसे अनबॉक्स करने के लिए। So let's get started. So यहाँ पे बॉक्स के आगे की तरफ लिखा है in search of incredible by Asus और यहाँ पे पीछे की तरफ आपको देखने मिलता है उसका मॉडल नंबर जो है B9400CE, जहाँ पे उसके कई सारे फीचर्स और स्पेसिफिकेशन उन्होंने मेंशन किए जिसे हम बाद में देखेंगे। सो, जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने मिलता है लैपटॉप की स्लीव्स और ये कंप्लीटली लेदर फिनिश में आपको देखने मिलती है। तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। उसी के साथ यहाँ पे लैपटॉप का एक्चुअल बॉक्स आपको देखने मिलता है, जहाँ पे बॉक्स के आगे की तरफ उन्होंने Asus ExpertBook की बैजिंग प्रोवाइड की है। और जैसे हम इसे अनबॉक्स करते हैं यहाँ पे वो एक्चुअल लैपटॉप आपको देखने मिलता है। And guys initial first impression ये काफी ज्यादा लाइट वेट है, तो इसे फिलहाल हम रखते हैं साइड में। और नीचे की तरफ यहाँ पे उन्होंने कुछ यूजर मैनुअल्स इसके प्रोवाइड किए हैं। और प्लस गाइज यहाँ पे जो दूसरा बॉक्स उन्होंने प्रोवाइड किया है उसमें आपको देखने मिलता है इसका पावर चार्जिंग ब्रिक जो यहाँ पे आता है टाइप सी के साथ और ये है 65 वॉट्स का। और दूसरे कंपार्टमेंट में यहाँ पे उन्होंने प्रोवाइड किया है RJ45 to micro HDMI का एक्सटेंशन। तो सबसे पहले यहाँ पे जो प्लास्टिक रैप है लैपटॉप के ऊपर का उसे हम रिमूव करते हैं। फिर यहाँ पे लैपटॉप को ओपन करते हैं, यहाँ पे जो क्लॉथ स्लीव उन्होंने प्रोवाइड किया उसे रिमूव करके करते हैं इसे पावर ऑन। सो गाइज यहाँ पे हमने पावर ऑन करके इसमें सारी चीजें सेटअप कर दी है। तो सबसे पहले मैं बात करना चाहता हूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे आपको स्टार ब्लैक कलर में ये देखने मिलता है और यहाँ पे उन्होंने न्यू मैग्नीशियम अलॉय मटेरियल का यूज किया है जो इसे काफी ज्यादा लाइट वेट बनाता है। और प्रैक्टिकली हमने इसे वे भी किया और सिर्फ और सिर्फ 880 ग्राम्स का इसका वेट है, जो भाई काफी ज्यादा लाइट वेट है इस पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन के लिए। उसी के साथ यहाँ पे आपको मिलिट्री ग्रेड स्टैंडर्ड्स इसमें देखने मिलते हैं, जिसकी हेल्प से आप डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर कंडीशंस में, ह्यूमिडिटी कंडीशंस में, एक्सीडेंटली अगर आप एक मीटर से इसे ड्रॉप भी करते हो फिर भी यहाँ पे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सो गाइज काफ़ी ज़्यादा टफ ग्रेड मटेरियल उन्होंने यहाँ पे यूज़ किया है इस पर्टिकुलर लैपटॉप में। और प्लस यहाँ पे उन्होंने अर्गो लिफ्ट का भी फंक्शन प्रोवाइड किया है, जहाँ पे आपको 5 डिग्रीज का अर्गो लिफ्ट देखने मिलता है। प्लस यहाँ पे जो हिंज उन्होंने प्रोवाइड किया है उसकी हेल्प से डायरेक्टली आप 180 डिग्रीज तक इसे बेंड भी कर सकते हो। So guys build quality wise काफी टफ बिल्ड के साथ ये लैपटॉप आपको देखने मिलता है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर मतलब बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है। फिर हम बढ़ते हैं इसके डिस्प्ले की तरफ। तो यहाँ पे आपको 14 इंच का full HD nano edge display उन्होंने प्रोवाइड किया है, जहां पे अगर हम इसके बेजल्स की बात करें तो काफी थिन बेजल्स उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किए।
जिसकी हेल्प से यहाँ पे आपको 94% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने मिलता है। उसी के साथ ये है 100% sRGB colour gamut display और यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो है एंटी ग्लेयर डिस्प्ले। और अगर मैं बात करूँ इसके ब्राइटनेस की तो यहाँ पे आपको 400 निट्स की ब्राइटनेस उन्होंने प्रोवाइड की है। प्लस ये पर्टिकुलर लैपटॉप आता है आई प्रोटेक्शन के साथ, सो यहाँ पे टी यू वी रेलैंड सर्टिफिकेशंस भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइस ओवरऑल ये जो पर्टिकुलर डिस्प्ले है काफी तगड़ा डिस्प्ले है। एक्चुअली 13 इंच के चेसी में उन्होंने 14 इंच का डिस्प्ले यहाँ पे फिट किया है। सो गाइस काफी कॉम्पैक्ट फॉर्म में यहाँ पे उन्होंने डिस्प्ले को यहाँ पे फिक्स किया है इस पर्टिकुलर लैपटॉप में। फिर हम बात करेंगे इसके कॉन्फ़िगरेशन की, तो यहाँ पे आपको देखने मिलता है इंटेल का core i seven eleven generation eleven sixty five G seven processor जो यहाँ पे ईवो प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है। उसी के साथ इंटेल के आयरिस एक्सी ग्राफिक्स उन्होंने प्रोवाइड किए हैं, प्लस थर्टी टू जीबी का D D R four RAM और टू टी बी की M dot two S S D भी देखने मिलती है। सो गाइस यहाँ पे अगर मैं अपग्रेडेबिलिटी की यहाँ पे बात करूँ तो जी हाँ, इस पर्टिकुलर लैपटॉप को आप अपग्रेड कर सकते हो, क्योंकि रेयर में यहाँ पे आपको एक एडिशनल एम डॉट टू का स्लॉट भी उन्होंने प्रोवाइड किया है, तो डायरेक्टली आप एस एस डी उसमें प्लग इन कर सकते हो। सो गाइस कॉन्फ़िगरेशन वाइज आपको काफी तगड़ा कॉन्फ़िगरेशन उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है। सो अभी टाइम आता है इसे बेंचमार्क करने का। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने पीसी मार्क 10 में इसे बेंचमार्क किया है, जहाँ पे आपके प्रोडक्टिव एप्लीकेशन को यहाँ पे ये बेंचमार्क करता है और यहाँ पे जो आपको स्कोर्स देखने मिलते हैं वो काफी कॉम्पिटिटिव है इस पर्टिकुलर सेगमेंट के लैपटॉप के लिए। उसी के साथ यहाँ पे ग्राफिक्स के लिए हमने थ्री डी मार्क बेंचमार्क टेस्ट भी किया, जिसमें हमने फायर स्ट्राइक टेस्ट किया, जहाँ पे आपके ग्राफिक्स को ये कंप्लीटली टेस्ट आउट करता है और यहाँ पे भी जो स्कोर्स आपको देखने मिलते हैं वो भी काफी ज्यादा कॉम्पिटिटिव है। सो गाइज बेंचमार्क्स में भी आपको काफी अच्छे स्कोर्स यहाँ पे देखने मिलते हैं। सो बहुत सारे लोग मुझे यहाँ पे गेमिंग के बारे में पूछेंगे। सो गाइज ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है ये गेमिंग ओरिएंटेड लैपटॉप नहीं है, ये सिर्फ प्रोफेशनल यूज के लिए बना है। बट फिर भी गाइज यहाँ पे हमने गेमिंग किया इसमें। तो सबसे पहले बेसिक गेम की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे वैलोरेंट गेम हमने इसमें खेला और वैलोरेंट गेम पे यहाँ पे हमें मिल रहा था कांस्टेंट 60 एफपीएस का फ्रेम रेट और यहाँ पे भी हमें कोई भी लैग महसूस नहीं हुआ। और फिर हम बढ़ते हैं अगले गेम की तरफ जो है जी टी ए 5। तो जी टी ए 5 में भी यहाँ पे ऑन एन एवरेज आपको 40 एफ पी एस का फ्रेम रेट मिल रहा था। सो यहाँ पे सेटिंग्स हमने स्टैंडर्ड पे रखे थे और ये भी गेम काफी स्मूथली यहाँ पे वर्क कर रहा था। सो जी हाँ गाइस, कैजुअल गेम के लिए आप इस पर्टिकुलर लैपटॉप को यूज कर सकते हो। फिर हम बात करेंगे इसके वेबकैम की, तो यहाँ पे आपको एच डी वेबकैम प्रोवाइड किया है जो एक I R based webcam है और यहाँ पे ये लो लाइट कंडीशंस में भी काफी बढ़िया तरीके से वर्क करता है। प्लस यहाँ पे उन्होंने प्राइवेसी शटर का भी ऑप्शन प्रोवाइड किया है जिसकी हेल्प से डायरेक्टली आप कैमरा को यहाँ पे फिजिकली टर्न ऑफ कर सकते हो। और एग्जैक्टली वेबकैम के दोनों भी तरफ आपको क्वाड अरे माइक सेटअप उन्होंने प्रोवाइड किया है जिसमें आपको ए आई नॉइस कैंसिलेशन का फंक्शन देखने मिलता है। सो अगर आप यहाँ पे ऑनलाइन मीटिंग्स अटेंड कर रहे हो या फिर लेक्चर्स अटेंड कर रहे हो तो काफी सीमलेसली आप वहाँ पे कन्वर्सेशन कर सकते हो ए आई Noise Cancellation Mic's की हेल्प से। प्लस गाइस इस पर्टिकुलर वेबकैम की हेल्प से आपका लैपटॉप भी आप अनलॉक कर सकते हो। सो हेलो विंडोज का फंक्शन आपको देखने मिलता है।
जिसकी हेल्प से विद इन अ सेकंड यहाँ पे आपका लैपटॉप अनलॉक हो जाएगा। प्लस यहाँ पे आपको अडाप्टिव लॉक का भी फंक्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो अगर आपका लैपटॉप लाइंग है कहाँ पे भी, आप यहाँ पे बेसिकली माई एसूस में जाके इसमें टाइमर वगैरह कई सारी चीज़ें सेट कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो लैपटॉप यहाँ पे लॉक हो चुका है। और जैसे ही मैं इसके सामने आता हूँ, आगे की तरफ आपको लैपटॉप का एक प्रॉक्सिमिटी सेंसर देखने मिलता है, जिसकी हेल्प से ये डिटेक्ट करता है मेरा मोशन। और यहाँ पे जो लैपटॉप है इमीडिएटली आपका फेस अनलॉक या फिर फिंगरप्रिंट से आपका लैपटॉप यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा। सो गाइस अडाप्टिव लॉक का फंक्शन देके बहुत ही बढ़िया बात की है इस पर्टिकुलर लैपटॉप में, स्पेशली इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर काफी अच्छी तरीके से वर्क करता है। और गाइज यहाँ पे मैंने लैपटॉप अनलॉक की बात कर ही दी है, तो यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट अनलॉक का भी फंक्शन देखने मिलता है और यहाँ पे भी काफी responsibly like within a second आपका लैपटॉप अनलॉक हो जाता है। गाइज फिर हम बढ़ेंगे इसके कीपैड की तरफ, तो यहाँ पे आपको बैकलिट चिकलेट कीपैड उन्होंने प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे आता है 1.5 mm की ट्रैवल के साथ। और यहाँ पे ये पर्टिकुलर कीपैड है बैकलिटेड कीपैड, जहां पे आपको डिसेंट ब्राइटनेस इसमें देखने मिलते हैं। उसी के साथ यहाँ पे उन्होंने काफी बड़ा सा ट्रैक पैड प्रोवाइड किया है जो काफी रिस्पॉन्सिव है और ये ग्लास लेयर प्रोटेक्शन के साथ आता है। और यहाँ पे इसके अंदर आपको बिल्ट इन नमपैड भी उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो बस यहाँ पे आपको बटन प्रेस करना है और आप देख सकते हो यहाँ पे जो नमपैड है वो टर्न ऑन हो चुका है। और यहाँ पे आपको जेस्चर का भी फंक्शन देखने मिलता है। तो जैसे ही आप राइट में स्वाइप करते हो यहाँ पे कैलकुलेटर का ऑप्शन ओपन हो चुका है एंड ऑन द गो आप डायरेक्टली इसमें कैलकुलेशंस कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे ट्रैक पैड के नीचे की तरफ आपको एक एलईडी लाइट इंडिकेटर देखने मिलता है, जो एक मल्टी कलर एलईडी लाइट है। सो बेसिकली अगर आप चार्जिंग पे इसे प्लग इन कर रहे हो तो यहाँ पे आपको एलईडी लाइट देखने मिलती है और प्लस इसमें आपको बिल्ट इन अलेक्सा का भी फंक्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है। सो गाइज ये जो पर्टिकुलर फंक्शन है ये अंडर डेवलपमेंट है, बट इवेंचुअली टाइमिंग में वो लोग इसे रिलीज करेंगे। तो वहां पे भी जब भी आप इसे कमांड दोगे यहाँ पे आपको ब्लू कलर की एलईडी लाइट देखने मिलने वाली है। सो गाइज ये एक मल्टी कलर एलईडी लाइट है। और प्लस गाइज ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है ये है ईवो सर्टिफाइड लैपटॉप। सो यहाँ पे आपको कई सारे इसके एडवांटेजेस देखने मिलेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको lightning fast upload and download speeds इसमें देखने मिलेंगे, क्योंकि इसमें उन्होंने वाईफाई 6 प्रोवाइड किया है। प्लस उसी के साथ यहाँ पे आपको इंस्टेंट वेक फ्रॉम स्लीप का भी फंक्शन उन्होंने प्रोवाइड किया है, जिसकी हेल्प से विद इन अ सेकंड आपका लैपटॉप यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा। और अगर हम बात करेंगे इसके बैटरी की, तो यहाँ पे आपको 13 आवर्स की बैटरी बैकअप देखने मिलने वाली है और यहाँ पे 66 वॉट आवर्स की बैटरी उन्होंने अंदर प्रोवाइड की है। और फिर यहाँ पे बेटर कनेक्टिविटी के लिए उन्होंने थंडरबोल्ट 4 पोर्ट्स और यहाँ पे R J forty five to micro H D M I का डोंगल भी प्रोवाइड किया है। सो गाइज ये कुछ की एडवांटेजेस होते हैं एक ईवो सर्टिफाइड लैपटॉप के, जो आपको इस पर्टिकुलर लैपटॉप में उन्होंने प्रोवाइड किए हैं। और फिर हम बढ़ते हैं इसके स्पीकर्स की तरफ, तो यहाँ पे आपको डाउन फायरिंग डुअल स्पीकर्स देखने मिलते हैं, जो पार्ट है बाय हरमन एंड कार्डन। सो यहाँ पे मैं एक सैंपल वीडियो प्ले करूंगा जिसमें आप सुन सकते हो इसकी sound quality।
I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much.
Is it too much to ask that you be your mine?
सो गाइज यहाँ पे जो स्पीकर्स उन्होंने प्रोवाइड किए वो काफ़ी डिसेंट स्पीकर आपको देखने मिलते हैं, ज़्यादा भी लाउड नहीं है। एंड गाइज जी हाँ, ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट लैपटॉप है। सो बहुत सारे लोग मुझे पोर्ट्स के बारे में पूछेंगे कि कितने सारे पोर्ट्स उन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किए। सो यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको दो थंडरबोल्ट 4 पोर्ट्स देखने मिलते हैं। फुल साइज HDMI उन्होंने प्रोवाइड किया है, micro HDMI to RJ45 का पोर्ट देखने मिलता है। राइट हैंड साइड पे आपको Kensington lock, USB type A port और एक 3.5 mm का jack. So guys ports wise सारे पोर्ट्स उन्होंने प्रोवाइड किए हैं बेटर कनेक्टिविटी के लिए। स्पेशली मुझे RJ45 to micro HDMI का कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, जो आजकल कई सारे लैपटॉप्स उन्हें मिस आउट कर रहे हैं। और गाइज इस पर्टिकुलर लैपटॉप में आपको और एक की फीचर देखने मिलता है। सो भाई Asus का लैपटॉप है तो यहाँ पे आपको माई Asus एप्लीकेशन का भी सपोर्ट उन्होंने दिया है, जिसकी हेल्प से आप कई सारी चीज़ें इसमें मॉनिटर कर सकते हो। अगर आपको कोई सपोर्ट चाहिए तो उसे भी आप डायरेक्टली उस एप्लीकेशन की हेल्प से वहाँ पे रेस कर सकते हो। और अगर आपको चाहिए तो डायरेक्टली आपके लैपटॉप की स्क्रीन यहाँ पे एक्सटेंड कर सकते हो आपके स्मार्टफोन में, और ये फंक्शन भी काफ़ी बढ़िया तरीके से इसमें वर्क करता है। सो गाइज यहाँ पे ढेर सारे फीचर्स के साथ ये पर्टिकुलर लैपटॉप आपको देखने मिलता है। काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, सिर्फ और सिर्फ 880 ग्राम्स। और भाई कॉन्फ़िगरेशन वाइज आपको काफ़ी तगड़ा कॉन्फ़िगरेशन देखने मिलता है। ऊपर से ये इंटेल ईवो सर्टिफाइड लैपटॉप है, जिसके आपको कई सारे एडवांटेजेस देखने मिलेंगे। और बात करेंगे इसके प्राइसिंग की। सो गाइज ये जो लैपटॉप की unboxing वीडियो है मैं काफ़ी पहले शूट कर रहा हूँ, लॉन्च से पहले। सो अभी फिलहाल इसकी प्राइसिंग अवेलेबल नहीं है, बट गाइस जैसी इसकी वीडियो लाइव होगी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर नीचे कमेंट्स में इसकी प्राइसिंग ज़रूर मिल जाएगी। सो भाई ये जो पर्टिकुलर लैपटॉप है इसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ड्रॉप कर दूंगा, वहां पे जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हो। सो गाइज बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड Unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।